Hello guys, welcome to my YouTube channel. कैसे हो आप सब? I hope कि आप सब अच्छे होंगे। और जो है आज हम बात करेंगे भारत की मिट्टियाँ। ये जो है पेपर होने वाला है UPSSSSC PET का, उसमें जो है ये क्वेश्चंस जो हैं आ सकते हैं। तो आज का जो टॉपिक है वो हम स्टार्ट करते हैं। भारत में कितने प्रकार की मिट्टियाँ पाई जाती हैं? वो है आठ। काली मिट्टी का दूसरा नाम क्या है? रेगुर मिट्टी। काली मिट्टी किस फसल के लिए सबसे अधिक उपयोगी होती है? कपास के लिए। लाल मिट्टी का लाल रंग किसके कारण होता है? लो ऑक्साइड के कारण। किस मिट्टी में आयरन व सिलिका सबसे अधिक पाया जाता है? लेटराइट मिट्टी। चाय की खेती के लिए सबसे उपयुक्त मिट्टी कौन सी है? लेटराइट मिट्टी होती है। एंड भारत में किस प्रकार की मिट्टी सर्वाधिक पाई जाती है? जलोढ़ मिट्टी। नवीन जलोढ़ मिट्टी को अन्य किस नाम से जाना जाता है? खादर मिट्टी। किस मिट्टी में पोटास की मात्रा सबसे अधिक होती है? तो वो है जलोढ़ मिट्टी में। लावा के प्रवाह से किस मिट्टी का निर्माण होता है? काली मिट्टी का। कौन सी मिट्टी जैव पदार्थों से भरपूर होती है? वो है काली मिट्टी। किस मिट्टी का निर्माण बेसाल्ट चट्टानों के विखंडन से होता है? तो आंसर है काली मिट्टी। किस मिट्टी में कृषि के लिए सिंचाई की आवश्यकता नहीं होती है? तो काली मिट्टी में नहीं होती है। भारत में लाल मिट्टी का विस्तार सबसे अधिक कहाँ है? वो है आंध्र प्रदेश व तमिलनाडु में। किस मिट्टी में लोहे और एल्युमिनियम के कण पाए जाते हैं? तो इसका आंसर है लेटराइट मिट्टी में। धान की खेती के लिए कौन सी मिट्टी उपयुक्त होती है? वो है दोमट मिट्टी। मृदा अपरदन को कैसे रोका जा सकता है? वन रोपण द्वारा। एंड रेगुड़ मिट्टी सबसे अधिक किस राज्य में पाई जाती है? वो है महाराष्ट्र में। किस प्रकार की मिट्टी में जिप्सम का प्रयोग करके उसे उपजाऊ बनाया जाता है? आंसर है अम्लीय मिट्टी को। किस प्रकार की मिट्टी में कार्बनिक पदार्थों की अधिकता होती है? तो है काली मिट्टी में। लेटराइट मिट्टी सबसे अधिक कहाँ पाई जाती है? मालाबार तटीय प्रदेशों में। ग्रेनाइट और नाइस चट्टानों के द्वारा किस मिट्टी का निर्माण होता है? वो है लाल मिट्टी का। किस प्रकार की मिट्टी में सबसे कम उर्वरक की आवश्यकता होती है? तो आंसर है जलोढ़ मिट्टी। भारत में उत्तरी मैदानों में किस प्रकार की मिट्टी पाई जाती है? आंसर है जलोढ़ मिट्टी। किस मिट्टी का प्रायद्वीपीय क्षेत्र भारत में सर्वाधिक है? तो इसका आंसर है काली मिट्टी। पुरानी जलोढ़ मिट्टी को अन्य किस नाम से जाना जाता है? बांगर। कौन सी मिट्टी सूख जाने पर कठोर एवं गीली हो, होने पर दही की तरह लिपा लिपि हो जाती है?
लिपलिपी हो जाती है। वो इसका आंसर क्या होगा? लेटराइट मिट्टी। मिट्टी के अध्ययन को क्या कहा जाता है? मृदा विज्ञान। भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद ने मिट्टी को कितने वर्गों में बांटा है? आठ वर्गों में। सो आई होप गाइस कि आपको आज का वीडियो छोटा सा समझ आया होगा। अगर ये वीडियो आपको समझ आया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। जय हिंद, जय भारत।